नमस्कार बच्चो आज हम तीन जुन के करेंट अफेर्स को लेकर प्रस्तुत हुए हैं 15 महत्पॉर्ण प्रश्न कुछ महत्पॉर्ण न्यूस के साथ पैन और कॉपी ले ले और जिसे नोट करते चलें क्योंकि आने वाली परत्योगी प्रिक्षाओं के लिए अगर लगातार हम इसी क्रम में क्लास करते रहेंगे और इन इंपॉर्टेंट जो बिंदु हैं उन्हें नोट करते रहेंगे तो आने वाले समय में हमें दिक्कत नहीं होगी अब जो पहली न्यूस जो है आप देख रहे हैं कि इस्रो और विप्रो 3D ने 3D प्रिंटेट रॉकेट इंजन पर सेहोग किया है आप इसको एक बार पढ़ लेंगे अगला है विश्व साइकिल दिवस 2024 परिवहन के संधार्णिये और स्वस्त तरीके का जश्न मनाना नेक्स्ट अदानी पोर्ट्स ने व्यश्विक पहुच का विस्तार किया तंजानिया पोर्ट टर्मिनल के लिए 30 साल का सौधा हासिल किया पूरा एक्स्पलिनेशन है इसको देख लेंगे आप नेक्स्ट है भारत नव गठित विश्व मुक्के बाजी निकाएं में शामिल हुआ अगला दिनेश कार्थिक ने प्रतिनीधी किर्केट से सन्यास की घोशना की रियल मेड्रीट का एतिहासी पंदरवा चेंपियंस लीग खिताब गोतम अडानी ने एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति का खिताब फिर से हासिल किया गोतम अडानी है यह और इसके साथ ही अब आपकी स्क्रीन में जो पहला mcq प्रशन है और इस परकार है कि हाली में किस देश ने मुझफर शाह मुस्तफा को भारत में अपना उच्चा यूग हाई कमिशनर निक्त किया है इसका आंसर होगा ही मलेशिया अभी हाल ने मलेशिया ने भारत में अपना नव न्यूप उच्चा यूप दातो मुझफर शाह मुस्तफा को न्यूप किया है अगला प्रशने की हाल ही में किसने स्क्रिप्स नेशन स्पेलिंग बी का खिताब जीता इस फेलिंग भी मदुमक्खी की बात हो रही यहां पर और यह आंसर होगा गुहर्ट सोमा जो भारती मूलके हैं और अमेरीका में रहते हैं उन्हों ने इस खिताब को चीता अगला क्वशने की हाली में रूस और किस देश ने फिर से उन्हां परमाणु उर्जा सेहौक च पुरूस और उजबेकिस्तान ने ये मद्ध हिश्या का पहला बनाने की योजना प्रारंब गी अग्ला प्रशने के हाली में किस देश के किर्केटर प्राडेन कार्स पर तीन मेहने का परतिबंध लगा दिया गया तो यह इंग्लेंड के किर्केटर है जिन पर यह परतिबंध लगाया गया तेज गेंदबाज रहें ये अपने समय के और 13 महने का इन पर प्रतिबंध लगा दिया गया है अगला प्रशनी की हाली में किसने रक्षा परबंधन कॉलेज के कमांडिन का पद भार संभाला है तो यहां पर आंसर होगा हर्ष छिपबर जो हर्ष छिपबर हैं मिदри में उन्हें हाल में ही जो है सिकंद्राबाद के कालेज औफडिफेंस मेनेजमेंट कहां मारी मेनेजबहां का पद संभाला है् यह चिपबर यह आंसर आफ्याद रखेंगे और यहां पर है कि को की ऊंसुआ चिरवाद दिसंबर 1970 में की गई थी इस संस्थान के संस्थापक निदेशक बिर्गेडियर वी इद्रुख थे अगला प्रशन जो आपकी स्कीन पे कि हाली में किसे परतिष्टित नेलसन मंडेला पुरुसकार से सम्मानित किया गया तो संस्था का नाम है निभंस निभंस जो स्वास्ते वंन तंत्रिका विंज्ञान संस्थान इसको हम निमंस कहते हैं यह हे निमंस दा नेशननल इंस्टिटूट दा नेशनल इंस्टिटूट अव मेंटल हैल्फ और नीयो साइंसेस्थ यह जो है इसको यह कहां पर है बेंगलूरू में है इसे विश्वास संगठन द्वारा नेसल मंडेला पुरुषकार से सम्मानित किया गया है इनके निदेशक है डॉक्टर परतिमा मूर्ती और वार्षिक बेठक होती है डबलू एचो की वह जिनेवा में होती है जिनेवा जो है वो स्वीजर लेंड म बर्न है और जब हम बात करते हैं डबलू एचो की तो इसका हैट आफिस जो है वो जिनेवा में है कि नेसल मंडेला की अगर हम बात करें तो उनको अपने जीवन के 40 परशों में 260 से अधिक पुरुषकार मिले जिन में सबसे लेखनी है 1993 का नोबल शांतिक पुरुषकार है नेसल मंडिला जो अफ्रीका के रास्ट पती रहे और गांधी जी की नीतियों से उनके नॉन वाइलेंस से अतिदिक पर भावित है और उनको यह पुरुषकार मिला नोबल शांति पुरुषकार नेक्स हाली में किस भारतिय मूल के शोद करता ने एक मिनट में फोन चार्ज कर सकने वाली तकनीकी खोजिए बहुत ही बहुत भैतरी तकनीकी अगर ऐसा हो जाए तो बहुत समस्याइक खतम हो जाएंगी और यह हैं अंकुर गुपता भारते मूल के अंकुर गुपता ने ऐसी तकनीक का खुलासा किया है कि आप एक मिनिट में अपने फोन को चार्ज कर सकते हैं अग्ला है कि हाली में कौन ऑई जी सी ए आर के डिरेक्टर बने हैं अगर हम बात करते हैं अगर के डिरेक्टर की तो बात हम करेंगे सीजी कर रहा रवकर तो सीजी साहब जो है उनको बनाया गया है और इस परमानों विज्ञानिक है और यह कल पक्कम इंद्रा गांदी परमानों अनुसंधान केंद्र के निदेशक निफ्थ किया गये हैं इसी को हम कहते हैं फ्च्रव घांदी अनुसंधान केंद्र कहा है कल पक्कम एक प्रश्व ठीद्र हमारा यहां पे जो आ सकता है और इसकी स्थापना 1971 में हुई थी इंद्रा गांधी परमाणों अनुसंधान केंद्र भारत के परमुख परमाणों अनुसंधान केंद्रों में से एक है अगला हाली में कौन सा देश नव गठित विश मुक्यबाजी निकाय में शामिल हुआ है अभी हाल में ही भारत बारति मुक्यबास संग ने विश मुक्यबाजी में शामिल होने के लिए सेहमती जता कर एक महत्वपूर्थ कदम उठाया है कि यह जो बैंकॉक में चला है विश ऑलंपिक क्वालिफायर उसके संदर्व में इन्होंने यह कदम उठाया है और भारती मुक्यबाजी महासंग के अध्यक्ष इस समय है अचे सी और मुक्यबाजी का जो परसिद नाम रहा है एक समय पे जो वह सुलीवन थे तो यह क्लियर हो गया यहां पर जुमने बात की थोड़ी सी अगला है कि हाली में किष्ण कनहाई की भब गोल्डन किष्णा परदर्शनी शुरू ही है जिसे भारते कलाकार कि ने अपने नवींतम संघ्रे गोल्डन किष्णा अभव घाटन किया है और उन्हें यह परदर्शनी करी और इसके अंदर तिरुपति बाला जी की 24 केरेट सोने की त्यार की हुई देश के द्वारा एक द्वारा एस सलाम पोर्ट पर टर्मिनल संचालन है तु समझोता किया है तो यह तंजानिया तंजानिया के साथ यह समझोता हुआ है और तंजानिया का ही बंदरगाहे दार est शलाम है जोतम अड़ानी अड़ानी ग्रूप ने इसके साथ ही एक समझोता किया है अगला परशन हाले में तुम्हभू नियंतर्ण के लिए कुंधे बंग बंवेस्टर बनी यहांपर हम देखेंगे खिते हैं फील्दंध के लिए बनाया गया गया है यह ऽी और यह प्रस्चन भी आ जाता था कि लाइसी खेल और इस संदर में भी याद रखेंगे अगला प्रशने की हाली में किस राज ने इस पूली पाठकरम में कृतिम गुद्धी मत्ता को शामिल किया है और इससे पहले एक बार कर चुके कल केरल ने आर्टिफिशल इंटेलिजेंसी को अपने बच्चों के स्लेबस में शामिल किया है कठपुतली कलाकार थे ऐसे प्रशनाने की पूरी संभावना है तो आप इसको explanation देख लेंगे कि उडिशा के चड़ी कठपुतली के अगर्णी और पदम पुरुसकार से सम्मानित थे बहुत कलाकार जाने माने कठपुतली के छेत्र में और उडिशा के क्यों जहार जिले मे रहने वाले इनकी मृत्ती हो गई और उडिशा राज के वरतमान मुखमती नवीन पतनायक और राजपाल है रगुवर दास अंतिमों पंद्रवा कोशन आपके सामने की हाली में किस संस्थान ने DRDO Institute Academy Center of Excellence की स्थापना की है तो IIT कानपूर ने हाली में DRDO Industry Academy Center of Excellence की स्थापना की है देख लेंगे कि भारते प्रद्योग की संस्थान कानपूर ने DRDO के साथ सांजेधारे में अत्यद्धुनिक अंसुंधान के लिए अपने परिसर में DRDO अकादमिक बूट सेंटर का उट घाटन किया यह पहल देशवर के परमुक मीडिया संस्थानों में DIA कंपनियों की स्थापना करने की DRDO की रणनीति के अनुरूप है जिससे प्रद्योग की विकास के लिए अनुकूल वातावरण को बढ़ावा मिलेगा DRDO की स्थापना 1958 में हुई थी इस संस्थान की स्थापना भारतिय थल सेना और रक्षा विज्ञान संस्थान के तक्नि पर्देश के कानपूर शेहर में नोट कर लेंगे स्क्रीन शॉट ले लेंगे महत पूर्ण पंद्रा प्रस्ट जो एक्जाम में आ सकते हैं इसके साथ या आज की स्लाइड यहीं पर समाप्त हो कि इसे बच्चों नोट कर लेंगे पुना फिर हम कल ने करंड अफेर्स के फिर से मुलाकात करेंगे नमस्कार